हाय गाइस, तो यार कल डीयू की आंसर की आई है और मैं कल से आप लोगों के मैसेजेस पढ़ रहा हूं और मेरे पास तीन प्रोमिनेंट डाउट आए हैं। पहली चीज गलत क्वेश्चंस के, दूसरी चीज Moderation के और तीसरी चीज कौन सा कॉलेज मिलेगा। मैं तीनों का आंसर कर देता हूं। सबसे पहली चीज, जो क्वेश्चंस गलत थे या जो क्वेश्चंस में आपकी स्टेटमेंट ही नहीं थी, ऑप्शंस ही नहीं थे या क्वेश्चन में कुछ मिसिंग था, उन क्वेश्चन के मार्क्स सब बच्चों को मिलेंगे, बिल्कुल टेंशन मत लो, ठीक है। आपको उन क्वेश्चंस को चैलेंज करना पड़ेगा, हर क्वेश्चन को चैलेंज करने के दो सौ रुपए लगेंगे। और इसमें आपको यह चीज भी याद रखनी है कि अगर मानो किसी एक बच्चे ने भी एक क्वेश्चन को चैलेंज किया और वो क्वेश्चन जेन्युइनली गलत निकलता है तो सबको चैलेंज करने की नीड नहीं है, उसके मार्क्स सब बच्चों को रिवॉर्ड होंगे। तो क्या आपको चैलेंज करना चाहिए? देखो, अगर आपका बजट है, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, आप सेफ साइड रहना चाहते हो तो भाई कर देना चैलेंज, ठीक है। अगर आप भाई फाइनेंशियली मतलब थोड़ा कर रहे हो स्ट्रगल या नहीं बजट है तो मत टेंशन लो, आपके बिहाफ पे बहुत इंस्टीट्यूशंस और दूसरे बच्चे भी बैठे हैं, कोई ना कोई क्वेश्चन को चैलेंज कर देगा जो बिल्कुल सेफ साइड रहना चाहता है। तो not necessary कि आप चैलेंज करो ही करो मार्क्स लेने के लिए। सेकंड चीज, अगर आपको लगता है आपकी शिफ्ट के क्वेश्चंस डिफिकल्ट थे दूसरी शिफ्ट के कंपैरिजन में, बिल्कुल टेंशन मत लो। Moderation या नॉर्मलाइजेशन जिसे हम कहते हैं, उस प्रोसेस को एनटीए फॉलो करती है। तो चाहे आपकी शिफ्ट में आपके कम मार्क्स आए, आपकी रैंक और आपका क्यूमुलेटिव स्कोर दूसरे शिफ्ट वाले से फिर भी ज्यादा हो सकता है क्योंकि आपकी शिफ्ट डिफिकल्ट थी। तो नॉर्मलाइजेशन Moderation का प्रोसेस फॉलो होता है, मत टेंशन लो शिफ्ट डिफिकल्टी तो। और थर्ड एंड लास्ट चीज कि भाई कौन सा कॉलेज मिलेगा। देखो, मैंने एक वीडियो बनाई थी रैंक्स के ऊपर, आपके मार्क्स के ऊपर, कि अगर आपके इस परसेंटेज और इतने मार्क्स लाए हैं तो आपको ये रैंक और ये कॉलेज मिलने के चांसेस हैं। वो वीडियो का लिंक मैं फर्स्ट कमेंट में डाल रहा हूं, जाके देख लो। अब देखो, मुझे उसमें से आप बहुत बच्चे मैसेज करके कह रहे हो भैया आपने एग्जैक्ट कॉलेज नहीं बताया, आपने एग्जैक्ट चीजें नहीं बताई। देखो, अप्रोक्सीमेशन ही मैं बता सकता हूं, ठीक है। आपका इस साल का एग्जाम ट्वेंटी ट्वेंटी की डिफिकल्टी लेवल पे था, तो वो वाली वीडियो जाके देख के अप्रोक्सीमेशन ले लो। मैं पंडित नहीं हूं, मैं ज्योतिषी नहीं हूं यार जो सब बने पड़े हैं, मैं वो चीज नहीं कर सकता हूं। मैं एक अच्छा खासा अप्रोक्सीमेशन बता सकता हूं, वो मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है, बट उससे फालतू मैं एग्जैक्ट कॉलेज नहीं बता सकता। थोड़ा सा पेशेंस रखो, थोड़ा सा वेट करो और आपको अपने अगले आने वाले पंद्रह बीस दिन में पता चल ही जाएगा कौन सा कॉलेज मिलना है। तो let's have some patience, best of luck guys, and मेरे को एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना क्या मार्क्स और नंबर आप लोगों के रहे। बाय।